Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर थ्री है। अगर अभी तक आप लोगों ने प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं देन पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था जब ली पकड़ा जाने वाला था तो वो गोसोरा से बोल देता है कि ऐसी फीलिंग मुझे आज से पहले कभी नहीं हुई। गोसोरा कहती है कि क्या कह रहे हो? तो अभी तो ली रोने भी लगता है और बोलता है, ऐसी फीलिंग मुझे आज से पहले कभी नहीं हुई। सोरा कहती है कि क्या करूँ मैं अपने आप का, मैंने कहा तो था कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती हूँ, अगर तुम ऐसे ही रहोगे तो मैं शांति से शादी कैसे कर पाऊंगी। अब चलो घर, अपने आप को संभालो। सोरा को तो फिर से गलतफहमी हो जाती है कि ली ये सब कुछ उसी के लिए कर रहा है। बेचारी तो घर आके भी यही सोच रही थी कि मैं क्या करूँ इस आशिकावारा का। तो वही ली तो इस मौके का फ़ायदा उठा के उसके कमरे में जासूसी करने लगता है, लेकिन खुद की शक्ल देख के बंदा डर गया था। खैर आगे सोरा जब बाथरूम से बाहर आती है तो उससे कहती है कि चुपचाप यहाँ पे नहाओ और यहाँ से चले जाना, तुरंत सुबह पैक पैक करके अब मैं तुम्हें यहाँ और देख नहीं सकती हूँ। ली कहता है कि वो ना तो लेगा लेकिन यहाँ से नहीं जाने वाला है। सोरा कहती है कि ऐसी बातें क्यों कर रहे हो, मैंने तुम्हें समझाया तो है। ली कहता है तुम डेट करो या शादी करो, मेरी चिंता मत करो, मैं यहाँ तब तक रहूँगा जब तक मेरा काम नहीं होता है। सोरा कहती है इसके बारे में तो मुझे अंकल से ही बात करनी पड़ेगी। तब ली उससे कहता है वो बात बात में करना, क्या तुम मेरे लिए थोड़े से कपड़े ला सकती हो। सोरा कपड़े लेने चल जाती है और ली को तो इसके साथ मजाक करके मजा आ रहा था। खैर सोरा जब उसके रूम में जाती है तो अपने दिमाग से ही पूछने लगती है, वैसे देखा जाए तो इसका चेहरा और इसकी बॉडी कुछ ज्यादा ही अच्छी है उस मिन्हो के कंपैरिजन में। फिर खुद से ही कहती है कि ये क्या सोच रही है, दिमाग को कंट्रोल में कर। तो वहीं दूसरी तरफ कभी कभी सोरा के डैड को भी दौरे पड़ जाते हैं। वो अपने पुराने डॉन वाले स्टाइल में आकर के कह रहे थे, यंग मैन हो तुझे तो मैं देख लूंगा, लेकिन बाकी तीनों अंकल तो सीरियस थे। वो कह रहे थे कि आज इन्होंने गलत किया है, सोरा को उन्नीस फ्लोर चढ़वा करके अब हम अपना होटल बहुत जल्द वापस लेंगे। वहीं दूसरी तरफ जून वो छिपकली को बता रहा था कि उसके पति यानी मिस्टर यंग मैन हो की जो नई वसीयत है उसके अंदर उनके खोए हुए बेटे का नाम लिखा हुआ है। ये छिपकली तो भरा ही जाती है कि अब सारा पैसा उसका बुढ़ा पति अपने खोए हुए बेटे को देके जाना चाहता है। और तो और वहाँ पे अब दादी माँ भी आ गई थी क्योंकि यही ढूंढ सकती थी खोए हुए ली को, क्योंकि बचपन में यही उसकी नैनी थी। वहीं दूसरी तरफ घर पे जब ये अंकल लोग वापस आते हैं तो माहौल तो पूरा बिगड़ा ही हुआ था और बाथरूम से ली निकलते हुए कह रहा था कि सोरा जल्दी मेरे कपड़े लाओ, उससे पहले तुम्हारे अंकल आ जाएं। तब सारे अंकल ली को ऐसे देखने लगते हैं कि अभी खा जाएंगे। उससे कहते हैं तूने हमारी मासूम सोरा के साथ क्या किया है। ली कहता है तुम सब लोग गलत समझ रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। पर अंकल इसकी बात पे विश्वास थोड़ी ना करने वाले थे। यहाँ पे तो युद्ध छिड़ जाता है। ली भी इनसे बचने की पूरी कोशिश कर रहा था और इस पकड़म पकड़ाई के बीच में ही ली का टॉवल ही उतर जाता है। पाँच मिनट के लिए तो सारे अंकल फ्रीज ही हो जाते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ वो दादी माँ बता रही थी कि उनके तेसुंग को पहचानने की एक सबसे अलग निशानी है, बचपन से ही उसके बट पे एक स्टार मार्क है। तो वहीं गोसोरा कपड़े लेकर के आ रही थी और वो ली को ऐसे देख लेती है और उसके बट पे उसे स्टार मार्क भी दिख जाता है। वो तो काफी तेज से चिल्लाती है। तभी सबसे छोटे अंकल आकर के उसकी आंखें बंद करते हैं और बाकी अंकल ली से कह रहे थे ये लो टॉवल पहनो। वो कहता है मैंने तो पहने हुआ था, उतारा तो तुमने है। और अंकल कहते हैं लड़के तू इतनी आसानी से बचने वाला है नहीं।
अभी भी ली कहता है कि तुम लोगों को गलत फहमी हो रही है। वो इनसे दूर जाने लगता है और अंकल इसके पास बढ़ने लगते हैं। तभी गोसोर कहती है कि आपको गलत फहमी हो रही है। वो सबको सच बताने लगती है। तब जाकर के लोग ली को छोड़ते हैं और उससे कहते हैं कि हाँ जो हुआ है वो किसी को मत बताना। ली कहता है कि प्रॉमिस करता हूँ कि तभी बाहर अचानक से तोड़ फोड़ की आवाज़ आने लगती है। सभी लोग बाहर भागने लगते हैं और ली कहता है कि अब नया क्या हो गया। वहीं बाहर तो कुछ गुंडे आकर के तोड़ फाड़ कर रहे थे। तभी सारे अंकल मिल करके उनसे झगड़ा करने लगते हैं। ये गुंडे किसी और ने नहीं बल्कि उस छिपकली ने ही भेजे थे ताकि ये लोग ये आइलैंड छोड़ करके चले जाएं और Haeundae होटल की तरफ तो देखे भी ना। पर सोरा भी बोलती है कि कह देना उस तामी से कि हम लोग तो यहाँ से जाने वाले बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि हम अपना होटल बहुत जल्द उससे वापस ले लेंगे। तभी ये गुंडा अपने आदमियों को ऑर्डर देता है कि फिर इन लोगों को छोड़ो मत, मार मार के भरता बना दो। अब ये गुंडे तो बहुत सारे थे और अंकल तो सिर्फ तीन थे, वो इन लोगों को ज्यादा संभाल ही नहीं पा रहे थे। वहीं बाहर ली भी आके देखने लगता है कि क्या ही नई नौटंकी चल रही है। तो सोरा कहती है कि जाओ जाकर के हेल्प करो। ली कहता है मुझे दूसरों के काम में टांग अड़ाने की आदत नहीं है। कल भी एक एक करके आके ली से कहते हैं कि माफ कर दे, तुझे ठरकी समझा, अब चल हमारी मदद कर दे। ली कहता है अपने आप को संभालिए, मैं कोई मदद नहीं करने वाला हूँ। सबको ली के ऊपर गुस्सा चढ़ रही थी कि मदद क्यों नहीं कर रहा है। ली तो अंदर आ जाता है और कहता है इन गैंगस्टर को क्या लगता है कि एक प्रोसिक्यूटर इनकी फाइट में इन्वॉल्व होगा? बिल्कुल भी नहीं, अपना काम करो और यहाँ से निकलो भैया। तभी सोरा अंदर आ जाती है उसके डैड को अंदर छोड़ने के लिए। वो कहती है कि अब मुझे जाकर के इनसे लड़ना पड़ेगा। ली उससे कहता है तुम एक लड़की हो, जाकर के कैसे लड़ोगी, अपने बॉयफ्रेंड को बुला लो, वो अपने जुगाड़ में लगा हुआ था। सोरा कहती है वो ना आए तो ही अच्छा है। वो चली जाती है और ली कहता है कि मैं सच में पागल हो जाऊंगा इन लोगों के बीच में। इधर सोरा और बाकी अंकल इन गुंडों से लड़ने की कोशिश तो बहुत करते हैं, पर ये लोग तो नंबर में बहुत कम थे, इसलिए बेचारे इनके सामने ढेरी हो जाते हैं। फिर वो गुंडा इनसे बोलता है कि चुपचाप यहाँ से तुम लोग चले जाओ, मेरी बात मानो। सोरा हार मानने वालों में से नहीं थी, वो इसके एक थप्पड़ रखती है। ये गुंडा सोरा को मारने जा ही रहा था कि तभी ली आकर के फोन पे पुलिस को बुलाने लगता है और पता नहीं कौन कौन से लॉ फोन पे ही बोलने लगता है। तभी वो गुंडा बोलता है कि तू क्या कर रहा है। तब ली उसे भी दो चार लॉ सुना देता है और कहता है लो पुलिस तो बस आने ही वाली है। तभी वो गुंडा अपने साथियों को लेकर के वहां से निकल जाता है और सोरा ली को thank you बोलती है उसकी इस तरीके से हेल्प करने के लिए। ली कहता है मैंने तो ये सब कुछ इसलिए किया है, बहुत शोर हो रहा था, इसे हेल्प मत समझो। वो यहाँ से निकल जाता है। तभी अंकल आपस में बात कर रहे थे कि ये लड़का है क्या चीज। लॉ तो ऐसे सुना रहा था जैसे कोई प्रोसिक्यूटर हो। तो वही ली अंदर सोच रहा था कि जरूर इस सोरा के पास बहुत दिमाग है, तभी तो इसने उस ओ जैंग को नहीं बुलाया। कि तभी वहाँ सोरा आ जाती है उसे दवाई देने के लिए और thank you कहने के लिए। तब ली कहता है मेरी ये खूबसूरत शक्ल बंदर जैसी तुम्हारी ही पीटने की वजह से बनी है। सोरा उससे सॉरी बोलती है। आगे ली अपने आप के ही पैच लगाने की कोशिश कर रहा था जो कि उससे लग ही नहीं रहा था कि तभी सोरा गेट खोल के अंदर आ जाती है। ली कहता है अब क्या करना चाहती हो तुम मेरे साथ? सोरा कहती है कुछ भी नहीं, अपने डैड को लेने आई हूँ। वो उसके डैड को अलमारी में जो छुपे हुए थे उन्हें लेकर के जाने लगती है। ये भी एक कदम आगे ही थे। ली के पेट के ऊपर चढ़ के चल जाते हैं और कहते हैं तुम तो बॉडी बिल्डर हो, चोट तो लगी ही नहीं होगी। ली कहते हैं हाँ पत्थर का बना हूँ। आगे दिखाया जाता है कि सोरा अपने डैड को एक्यूपंचर दे करके सुला रही थी कि तभी वहाँ पे ली आ जाता है। उसे दूर से देखता है उसके डैड की केयर करते हुए। तभी सोरा उससे कहती है वहीं खड़े रहोगे तो मच्छर भून लेंगे, इससे अच्छा है कि इधर आ जाओ। जब ली वहाँ पे जाता है तो सोरा उससे बोलती है मुझे पता है तुम्हें भी नींद नहीं आ रही है, तो क्या मैं तुम्हें भी दो तीन सुइयां लगा दूं? ली कहता है मेरी चिंता मत करो, तुम अपनी चिंता करो, तुमने अपने बॉयफ्रेंड को क्यों नहीं बुलाया, वो आकर के तुम्हारी हेल्प कर देता। तभी सोरा कहती है कि तुम उसकी चिंता छोड़ो और मेरी भी, मुझे पता है कि तुम्हें नींद नहीं आती है, लाओ मैं तुम्हारी सुई लगा देती हूँ। ली कहता है कोई ज़रूरत नहीं है।
सोरा कहती है, मुझे पता है तुम्हें सुई से डर लग रहा है। ली कहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सोरा कहती है तो फिर लेट जाओ। ली भी लेट जाता है डरते हुए। साफ पता चल रहा था उसे सुई से डर लग रहा है। सोरा उसका मजाक बना रही थी, लेकिन जैसे ही वो दो तीन सुई उसे लगाती है, ली कब सो गया था उसे भी नहीं पता चला था। ली के सपने में उसका बचपन आ रहा था। जब वो छोटा था तो उसकी मॉम उसे लेकर के यहाँ से दूर जा रही थी इस गुंडों वाली दुनिया से। पर तभी रास्ते में उसकी आंखों के सामने उसकी मॉम का एक्सीडेंट हो गया। ली घबरा करके उठता है और फिर खुद से ही कह रहा था, क्या वो वाकई इतनी गहरी नींद में सो गया था उस एक्यूपंचर की वजह से कि उसे अपने आप कभी भी नींद नहीं आती है और अब तो नींद की गोलियां भी बेअसर हो चुकी हैं। फिर अचानक से गोसोरा के बारे में याद आता है तो कहता है कि ये लड़की मुझे कहीं नींद की सुइयां लगा करके भाग तो नहीं गई है, मुझे इसे पकड़ना पड़ेगा। हर जगह गोसोरा गोसोरा चिल्लाते हुए उसे ढूंढ रहा था। उसे गोसोरा और बाकी लोग दिख जाते हैं जो कि प्ले ग्राउंड में बेसबॉल खेल रहे थे। वो इन्हें देख करके हंसने लगता है और कहता है कि ये लोग सच में वियर्ड हैं, कुछ भी करते हैं। तभी एक बॉल बहुत तेजी से ली की तरफ बढ़ रही थी और सोरा उसकी तरफ देख के चिल्लाती है। ली उस बॉल को एक हाथ से ही रोक लेता है और सभी लोग ये देख करके हैरान हो जाते हैं। तब सोरा ली की तरफ आकर के कहती है कि तुमने उस बॉल को कैसे पकड़ लिया, तुम तो सच में महान हो। ली कहता है ये तो कुछ भी नहीं है, वैसे मैं तुम्हें ढूंढ रहा था। सोरा कहती है हमें क्यों ढूंढ रहे थे? ली कहता है बस इसीलिए कि कल रात वाले गैंगस्टर तुम्हें उठा करके तो नहीं ले गए। सोरा कहती है ऐसा हो ही नहीं सकता। वो कहती है इससे इनके साथ खेलने के लिए, लेकिन ली कहता है कि वो ये बच्चों वाले गेम नहीं खेलता है। सोरा कहती है ठीक है फिर जाओ। वो जब गेम खेलने लगते हैं तो वो भी गेम नहीं खेल पाते क्योंकि सब लोग तो ली को देखने लगते हैं। वो जिस तरीके से एक्सरसाइज परफॉर्म कर रहा था, लड़कियां हो चाहे अंकल हो, सबके मुंह खुले के खुले ही रह गए थे। इन सबको खाना खाते हुए दिखाया जाता है और ली फिर से इनके खाने खाने की हैबिट से बहुत ही ज्यादा चढ़ा चढ़ा सा हो रहा था। वो मुंह बना करके अलग बैठ जाता है अपना खाना लेकर के। तभी वहाँ पे कॉन्गसुन आती है और उसे उबला हुआ अंडा देती है खाने के लिए। तभी ली कहता है बहुत तेज से चिल्ला करके, इसे मेरी नजरों से दूर कर दो। लोग तो डर ही जाते हैं कि इसने इतनी तेज से क्यों चिल्लाया। ली ने एक्चुअली इसलिए ऐसा किया था क्योंकि इसकी मॉम जब उसके लिए उबला हुआ अंडा लेने गई थी तभी उनका एक्सीडेंट हो गया था। खैर ली किसी को कुछ नहीं बताता और कहता है कि उसे एलर्जी है उबले हुए अंडे से। दूसरी तरफ ली के डैड को चिंता हो रही थी कि उनका बेटा अचानक से कहाँ गायब हो गया है और कोई भी कॉन्टेक्ट नहीं कर रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ ली वो सोरा को देख के मन में बोल रहा था, सोरा जाओ जाकर के अपने बॉयफ्रेंड से मिलो ताकि मैं उसे पकड़ सकूं। तो वही सोरा सोच रही थी इस लड़के का मैं क्या करूं, क्यों मुझे घूरे जा रहा है ये। ये तभी सोरा के अंकल के पास कॉल आता है उसी गैंगस्टर ओजैंग के फोन पे, जो कि सोरा के पास ही उस दिन रह गया था कि वो अपना फोन वापस लेने के लिए यहाँ पे आने वाला है। सोरा और उसके अंकल फोन को वहीं रख देते हैं कि आकर के खुद ही ले जाएगा। तो वहीं ये ओजैंग फोन लेने के साथ साथ आज माल की डिलीवरी भी करने वाला था। वहीं इधर ये ली सोरा से कहता है कि तुम मेरा रूम कब साफ करने वाली हो। सोरा कहती है कोई होटल नहीं है, यहाँ पे सिर्फ रूम मिलता है और नाश्ता मिलता है, रूम खुद साफ करना पड़ेगा। कहता है तुम्हें पैसे चाहिए तो पैसे ले लो, लेकिन मैं अपना रूम खुद साफ नहीं कर सकता। सोरा कहती है कैसे इंसान हो कि तभी उसे उसके बॉयफ्रेंड का शायद कॉल आता है और वो फोन पे उससे जिस तरीके से बात कर रही थी, ली को फिर से इसके ऊपर शक हो जाता है और कहता है कि आज तो मैं तुम लोगों को रंगे हाथों पकड़ के रहूंगा। तभी वहाँ पे ओ जैंग भी अपनी गर्लफ्रेंड के साथ पहुंच गया था अपना फोन लेने के लिए, लेकिन तभी वो देख लेता है कि प्रोसिक्यूटर यहाँ पे क्या कर रहा है। इधर सोरा फ्रीजर रूम के अंदर गई थी कुछ सामान रखने के लिए और ली उसके पीछे पीछे चला जाता है कि आज तो रंगे हाथों पकड़ लेगा इसे पूरे माल के साथ। वहीं ओ जैंग भी अपना बदला लेने के लिए इनके पीछे पीछे जाता है और इन्हें फ्रीजर रूम के अंदर ही लॉक कर देता है। वहीं ली सोरा से कहता है आज तो तुम पकड़ी गई। सोरा कहती है तुमने तो मुझे डरा ही दिया। ली कहता है तुम अकेले अकेले यहाँ पे आकर के क्या खा रही हो।
सोरा कहती है कि तुम्हें भी खाना है। तभी ली उसके फेस पे लगे पाउडर को टेस्ट करने लगता है और कहता है कि ये तो वो नहीं है, ये तो नमक है। सोरा कहती है हाँ वो इस फ्रूट को नमक लगा करके ही खाती है। ली देखता है उन डब्बों के अंदर तो सिर्फ़ फ्रूट रखे हुए थे जमाने के लिए। ली परेशान होकर के कहता है कि आखिर ये सब कुछ क्या है? सोरा कहती है, क्या लगा कि क्या है? मेरे मिन्हो को ये पसंद है, इसलिए मैं इसे यहाँ फ्रीजर में जमने के लिए रखने आई थी। ली कहता है, क्या बात कर रही हो? अब ये मिन्हो कौन है? सोरा कहती है, और कौन है? वही है जिससे मेरी शादी होने वाली है। ली कहता है, पर तुम्हारी शादी तो उस ओजेंग से होने वाली थी ना? सोरा कहती है, ये ओजेंग कौन है? ली कहता है, वही इंसान जिसे उस रात तुम क्लब में अपने ट्रक में डाल करके लेके जा रही थी। सोरा कहती है, वो उसे तो मैं जानती भी नहीं हूँ। झूठ मत बोलो, अगर तुम उसे जानती नहीं तो उसे ट्रक में डाल के क्यों लेके जाती? सोरा कहती है, क्योंकि वो मेरे ट्रक के सामने आ गया था, मैं तो बस उसे हॉस्पिटल लेके जा रही थी। ली के तो दिमाग खराब होने लगता है कि ये बोल क्या रही है। वो उसे कहता है तो तुमने उसे कहाँ पे छोड़ा? सोरा कहती है कि उसे तो मैंने हॉस्पिटल तक छोड़ा भी नहीं था, वो पहले ही गायब हो गया था अपना फ़ोन छोड़ करके। ली कहता है, फिर उसका फ़ोन कहाँ पे है? सोरा कहती है, वो तो वाटर कूलर के बराबर में रखा है, कह रहा था आज लेने के लिए आएगा। तब ली कहता है कि फटाफट से उसे फ़ोन लेना होगा। वो भागता है गेट खोलने के लिए, पर गेट तो ओजेंग ऑलरेडी ही लॉक कर गया था। सोरा उससे कहती है कि तुमने गेट बंद किया होगा वापस आते वक्त, अब ये गेट खुलेगा ही नहीं और अंकल भी नहीं है, तो फिर गेट बंद किसने किया? ली समझ जाता है ये ओजेंग ने ही किया होगा। इधर ओजेंग अपना फ़ोन लेकर के वापस जा रहा था तो अंकल उससे पूछते हैं कि तुम कौन हो? ओजेंग कहता है बस अपना फ़ोन वापस लेने के लिए आया था। वो तो अंकल को थोड़े थोड़े पैसे भी दे देता है और वहाँ से चला गया था अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर के। और दोनों अंकल तो यही देखते रह गए थे कि इस बंदर को इतनी अच्छी गर्लफ्रेंड कैसे मिल गई। तो वहाँ फ्रीजर में इन दोनों के चेहरों पे अब बर्फ भी जमने लगी थी, इनकी बुरी हालत हो गई थी। पर सोरा ऑलरेडी एक ब्लैंकेट लेकर के आई थी जिसे ओढ़ करके वो कूद कूद के गाना गा रही थी और ली गेट खुलवाने के लिए ही चिल्लाया जा रहा था। सोरा कहती है कुछ नहीं होगा, मेरे साथ गाना गाओ। ली कहता है इस सिचुएशन में तुम गाना कैसे गा सकती हो? सोरा कहती है खुद को गर्म रखने के लिए। ब्लैंकेट ऑफर करती है, लेकिन ली कहता है कि तुम ही रखो, मुझे कुछ नहीं चाहिए। पर थोड़ी देर बाद आकर के खुद ही ब्लैंकेट में बैठ गया था और फिर से अपने दिमाग से कहता है मेरे प्यारे दिमाग, मुझे कोई आइडिया दो, जमने से पहले मुझे यहाँ से निकाल लो। तब उसे याद आता है कि उसके पास तो एक लाइटर भी है। उसके बाद पता नहीं वो उसका ब्लैंकेट लेता है और उसे फाड़ करके उसके अंदर आग लगाने की कोशिश करने लगा था कि इस पूरे के पूरे घर में ही आग लगा दूंगा। सोरा उसे रोकने लगती है कि बिल्कुल भी नहीं, नहीं तो सारी मछलियां खराब हो जाएंगी। तब इन दोनों के बीच में झगड़ा होने लगता है। ली सोरा को रोक रहा था और सोरा ली को रोक रही थी। सोरा चिल्लाने लगती है कि अंकल मुझे बचाओ। तभी उसके तीनों अंकल को आवाज़ आने लगती है। अंकल कहते हैं ऐसे लग रहा है कोई प्यार से हमें बुला रहा है। तभी वो जाकर के फ्रीजर का गेट खोल देते हैं और सोरा और ली को एक अजीब सी पोजीशन में देख करके अंकल तो अपने चेहरे मोड़ने लगे थे और डोंग कहता है कि दूर हट तू हमारी सोरा से। पर इन दोनों के चेहरे पे तो खुशी की लहर दौड़ पड़ी थी कि चलो अब जम के कुल्फी तो नहीं बनेंगे। इधर डोंग ली को मारने लगता है कि तू सोरा के साथ क्या कर रहा था। वहीं सोरा अंकल से बोल रही थी कि हमारा फ्रीजर जलाने की कोशिश कर रहा था। ली से एक ही सवाल पूछ रहा था, क्या वो आकर के अपना फोन ले गया है? तो डोंग कहता है तू बात बदलने की कोशिश मत कर। तब ली चिल्ला करके पूछता है जो मैंने कहा है मुझे वो बताओ। तब अंकल शन बोलते हैं कि हाँ वो आकर के अपना फोन लेकर के चला गया, मैं तुझे इतनी आसानी से जाने नहीं दूंगा, अब मैं अपनी दस साल पुरानी कसम तोड़ता हूँ। पूछता है किस डायरेक्शन में भागा है? अंकल कहते हैं वो बीच की तरफ भागा है, अब तू नहीं बचेगा। तभी ली तो इन दोनों को धक्का देता है और वहां से भाग ही गया था। जाते जाते गलती से गेट भी लॉक कर गया था। इधर सोरा कह रही थी कि अब मैं यहाँ जमने वाली हूँ, अंकल जल्दी चलिए बाहर। जब अंकल गेट खोलते हैं तो वो खुल ही नहीं रहा था।
और कहते हैं कि शायद ये दोबारा से लॉक हो गया है। बेचारी सोरा और सभी लोग तो परेशान हो गए थे। तो वहीं दूसरी तरफ ली वो काफ़ी स्पीड में अपनी कार से ओजेंग की तरफ निकला था उसे पकड़ने के लिए। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। पर नेक्स्ट पार्ट में ली भूल जाएगा कि वो एक्चुअली में है कौन। तो उसके बाद जो कुछ भी होने वाला है वो देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक के बिना मत जाइएगा। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।